एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल automotive में। दोस्तों आज हम रिव्यू करने वाले हैं बजाज की most popular electric scooter Bajaj Chetak का, जो कि आप देख ही सकते हैं। ये है दोस्तों इस स्कूटर की की, जो कि काफ़ी ज़्यादा अलग है। इसका ये जो बटन है, एक ही बटन बटन मिलता है हमें हमारे इस की में, और ये हमारे पास रखनी पड़ती है हमें अगर इसको चलाना है। ये बटन हमें पुश करना पड़ता है दोस्तों, और इसकी लाइट जलने लगती है। जैसे कि हम इसको पार्किंग में लगा देंगे कहीं पर भी और हम भूल गए कि गाड़ी कहाँ पर लगाई है, ये बटन पुश कीजिए, लाइट इसके जलने लगते हैं। जो पार्किंग लाइट्स आते हैं चारों तरफ के, वो जलने लगते हैं ये बटन पुश करने के बाद। दोस्तों ये की हमारे पास होनी चाहिए, तभी ये गाड़ी स्टार्ट होती है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये की आपके जेब में रख देनी है और ये जो बटन है इसको पुश कर देना है। पुश करने के बाद देखिए दोस्तों इसकी लाइट जलने लगी। सनलाइट ज़्यादा है इसलिए हमें दिख नहीं रहा होगा आपको, लेकिन इसकी लाइट ये जलने लगी है, दिख जाता है। इसकी लाइट काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। और ये है दोस्तों Bajaj Chetak का लुक। इसके लुक के बारे में तो क्या ही कहने, सबसे पहले बात कर लेते हैं हम इसके लुक के बारे में। तो यहाँ पर हमें फ्रंट में सबसे पहले ये दिखती है राउंड शेप की एलईडी। जी हाँ दोस्तों, राउंड शेप की एलईडी है और इससे इस स्कूटर का लुक एकदम से चेंज हो जाता है, एकदम से प्रीमियम लुक इस स्कूटर को इस एलईडी की वजह से मिलता है दोस्तों। जी हाँ, और उसके सामने हमें हेडलैम्प मिल जाता है यहाँ पर फ्रंट में। और ये जो मिरर्स है इससे इसका लुक अलग सा कुछ थोड़ा सा बदल जाता है और इससे इसका लुक भी अच्छा हो जाता है। बाद में हमें सबसे पहला अट्रैक्शन होता है ये ग्रिल। जी हाँ दोस्तों, ये ग्रिल जो है ये इन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया है, इससे इसका लुक बहुत ही ज़्यादा चेंज हो चुका है दोस्तों। और ग्रिल के नीचे हमें यहाँ पर Chetak की मार्जिंग मैजिंग मिल जाती है। इसके बाद यहाँ पर साइड का इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। ये इंडिकेटर्स कैसे जलते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हॉर्न दब गया गलती से, यहाँ दे, एक देख सकते हैं आप, इंडिकेटर्स बिल्कुल ही अलग से यहाँ से डिज़ाइन किए गए हैं और बिल्कुल ही डिफरेंट ये इंडिकेटर्स चलते हैं। और इस इंडिकेटर्स के नीचे हमें यहाँ पर ये इंडिकेटर्स के सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूँ, अब ये इंडिकेटर्स चालू है, मैं इसको बंद नहीं करूँगा, सिर्फ मैं हाथ से हैंडल यहाँ पर ऐसा घुमा दूंगा। हाँ, देखिए अब आप इंडिकेटर अब इधर घुमाना पड़ेगा, इंडिकेटर ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, इंडिकेटर ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है। ये भी इसका एक कूल सा फीचर है जो कि मैं आपको आगे भी बताऊंगा। इसके बाद यहाँ पर हमें फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और यहाँ पर शॉकर्स भी हमें स्टील के मिल जाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं electric scooter है दोस्तों, लेकिन यहाँ पर कोई भी कॉस्ट कटिंग नहीं की गई है और प्लास्टिक के प्रोडक्ट यहाँ पर ज़्यादातर यूज़ नहीं किए गए दोस्तों। ये देख सकते हैं दोस्तों आप, ये प्लास्टिक नहीं है दोस्तों, ये तो पूरी तरह से लोहा है, लोहा। ये electric scooter है लेकिन इसमें प्लास्टिक का उपयोग एकदम कम किया गया है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भी प्लास्टिक नहीं है, ये भी प्लास्टिक नहीं है और ये थोड़ा सा फाइबर इसमें यूज़ किया गया है क्योंकि ये डिज़ाइन के लिए होता है दोस्तों। तो आपको तो पता ही लोहा बिल्कुल सेफ नहीं होता, लेकिन ये पूरे की तरह लोहे से बना हुआ है, आप आवाज़ सुन सकते हैं। और सामने का लुक एकदम से अच्छा है दोस्तों, इसका बहुत ज़्यादा अच्छा है। और दिखा देता हूँ मैं आपको एक बार इसका डिस्क ब्रेक दिखा देता हूँ, देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा अच्छा इसका लुक दिया गया है। अब हम देखते हैं इनकी इसकी साइड प्रोफाइल देख सकते हैं आप दोस्तों।
साइड से तो आपने देख ही लिया होगा स्टार्ट करते ही, लेकिन अब फिर से देख लीजिए साइड से भी ये जो स्कूटर है बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है दोस्तों, ये देख सकते हैं। और साइड की एक बात मैं बता दूँ दोस्तों आपको, ये जो पैर रखने के लिए होता है दोस्तों, देख सकते हैं, तो ये पूरी तरह से बॉडी में चला जाता है जब हम इसको बंद करते हैं। देखिए ये एक समान हो जाता है, ये ओपन किया, ये बंद किया, पूरी तरह से बॉडी के अंदर ये फिट हो जाता है। और ये भी लोहे का है दोस्तों, ये देख सकते हैं, आवाज़ आपको सुनाई देती होंगी। ये भी लोहे का है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोहे का यूज़ किया है, इसीलिए हमने ये भाई ये जो स्कूटर है ये ख़रीदी है। आपको तो पता ही है जैसे कि विलेज में, छोटे टाउन्स में रास्ते ख़राब होते हैं कुछ इस तरह से, इसके लिए प्लास्टिक की जो स्कूटर्स होती है वो अच्छी नहीं चलती और आवाज़ करने लगती है, इसीलिए हमने लोहे की प्रीफर की। पहले हम ओला लेना चाहते थे, लेकिन मैंने जब इसका इसको एक बार टेस्ट किया और इसके कंफर्ट देखा, इसके फीचर्स देखे, तो मुझे ओला से ज़्यादा अच्छी Bajaj Chetak लगी। जी हाँ दोस्तों, आपको भी अच्छी लगेगी, ये वीडियो पूरा देखिए और अच्छी ही ये स्कूटर है। पीछे में हमें यहाँ पर ये मार्जिन मिल जाती है और यहाँ पर बजाज की बैजिंग मिल जाती है। पीछे भी हमें ग्रिल मिल जाती है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। सामने की तड़ाई है लेकिन थोड़ी सी छोटी है। पीछे के इंडिकेटर्स देख सकते हैं आप और पीछे का लुक्स देख सकते हैं इस स्कूटर का। प्राइस ग्रीस सब बता दूंगा दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको। ये देख सकते हैं पीछे इंडिकेटर्स, टेल लैंप्स सब है। इंडिकेटर्स एक बार हम चला के देख लेते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, पीछे का इंडिकेटर आगे के इंडिकेटर से अलग है। जी हाँ दोस्तों, आपने नोटिस किया होगा, ये देखिए एक तरफ से चल के यहाँ पर ऐसा स्लॉट उठ के बंद हो जाता है। ये थोड़ा सा नहीं, बहुत ज़्यादा उन्होंने चेंजेस किए हैं। आगे का इंडिकेटर अलग जलता है, पीछे का इंडिकेटर अलग जलता है। अब इस साइड की हम प्रोफाइल देख लेते हैं दोस्तों एक बार। इंडिकेटर स्टार्ट ही है, यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर ये बात मुझे इस साइड की बहुत ज़्यादा पसंद आई, क्योंकि ये बंद करने के बाद ये भी बॉडी के अंदर ऐसे घुल मिल जाता है। ये देख सकते हैं, ये ओपन हो सकता है, ये पैर पैर रखने के लिए होता है। हमारी नॉर्मल एक्टिवा में जैसे ये होता है वो वही है ये। और ये बंद करने के बाद ये पूरी तरह से बॉडी के अंदर चला जाता है दोस्तों, ये देख सकते हैं आप। ये मैच हो जाता है इसके साथ, ये कलर इसके साथ मैच हो जाता है और ज़्यादा ऐसे दिखता नहीं है। तो ये एक अच्छी बात है इस स्कूटर की। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं, इसकी भी मैं सारी चीज़ें आपको बता दूंगा। ये तो मैंने उस तरफ का आपको बता ही दिया। और ये पूरा लोहे का है। बहुत ही अच्छी ये गाड़ी बनाई है दोस्तों बजाज वालों ने। यहाँ देखिए, ये स्कूटर की इस एक प्लस पॉइंट है। बाकी जो स्कूटर्स होती है वो उसमें बेल्ट यूज़ किया जाता है यहाँ पर, और वो बेल्ट छः महीने में, एक साल में ख़राब हो जाता है। अच्छी क्वालिटी होगी तो एक साल, बाकी छः महीने में ख़राब हो जाता है। लेकिन ये जो Bajaj Chetak है इसमें बेल्ट यूज़ नहीं किया गया है दोस्तों, बिल्कुल बेल्ट यूज़ नहीं किया गया है। डायरेक्ट मोटर से कनेक्शन, इस जो रियर का व्हील है उसका मोटर से डायरेक्ट कनेक्शन किया गया है, और इसी वजह से बेल्ट का कोई झंझट इसमें नहीं है। और इसी वजह से पावर भी अच्छी यूज़ कर लेती है और पावर भी इसमें बहुत ज़्यादा है। और पावर ज़्यादा लगती नहीं इसको, बेल्ट जो खींचने के लिए थोड़ी पावर ज़्यादा लगती होगी वो भी कम लगती है, और बेल्ट से इसके जो प्रॉब्लम आते हैं वो भी ख़त्म हो चुकी है पूरी तरह से। पीछे हमें डिस्क ब्रेक नहीं मिलता, पीछे ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं और आगे डिस्क ब्रेक मिलता है। और एक इसकी अच्छी बात मैं आपको बता देता हूँ, इसके अंदर इसके अंदर हमें जब गाड़ी चलती है ना दोस्तों, गाड़ी चलने के बाद जब हम गाड़ी को एक ऐसे ढलान पे लेके जाते हैं, ढलान के ले, ढलान पे ले जाने के बाद ये ऑटोमेटिक चार्ज होने लगती है। जी हाँ दोस्तों, ऑटोमेटिक चार्ज होने लगती है और यहाँ पर हमें दिखता भी है कि वो चार्ज हो रही है। और ढलान पे ले जाने की ज़रूरत भी नहीं है दोस्तों इसको, क्योंकि अब हम सम, आपको एक बता रहा हूँ मैं, अगर हम गाड़ी चलाते हैं और रेस कम करते हैं और गाड़ी यहाँ से कुछ वहाँ तक भी जाती है तो भी वो चार्ज होने लगती है। हम इसकी टेस्ट ड्राइव भी लेंगे दोस्तों, वो भी आपको इसमें एक्सप्लेन करेंगे। बात हो गई इसके लुक्स के बारे में दोस्तों, तो अब हम इसके फीचर्स भी जान लेते हैं। तो सबसे पहला मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया वो फीचर्स है इंडिकेटर। यहाँ पर देख सकते हैं, इस तरफ से इस हाथ पे इस हाथ का इंडिकेटर का बटन है और इस हाथ पे इस साइड के इंडिकेटर का बटन है। तो हम ये वाला बटन दबाते हैं और देखिए इंडिकेटर ऑन हो गया, ये आगे वाला भी और ये पीछे वाला भी। तो अब हम क्या करेंगे, सिर्फ हैंडल को इस तरफ घुमाएंगे और इस तरफ घुमाएंगे, इंडिकेटर ऑटोमेटिक ऑफ हो गया दोस्तों। देख सकते हैं आप, ऑटोमेटिक ऑफ हो गया दोस्तों। ये फंक्शन, ये जो फीचर है ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया इस स्कूटर का। और उसके बाद उसके बाद यहाँ पर आपको जो कुछ वज़न कैरी करना पड़ता है, कुछ सब्जियाँ लाने जाना पड़ता है स्कूटर पे, तो उसके लिए उन्होंने बहुत ही ज़्यादा अच्छा इंतजाम किया है। जो थैलियाँ होती है उनको अटकाने के लिए देख सकते हैं, पुश किया और ये ओपन हो गया। यहाँ पर आप पाँच किलो वज़न आराम से कैरी कर सकते हैं। पुश किया और ओपन हो गया। तो दोस्तों ये भी बहुत ही अच्छा मुझे लगा। उसके बाद ये जो चीज़ है ये आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। यहाँ पर एक बटन दिया गया है दोस्तों, इसको एक बार टैप करने के बाद ये ओपन हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, एक बार टैप करने के बाद ये ओपन हो जाता है और इसको दबा के रखने के बाद देखिए क्या होता है, ये आवाज़ मारती है और ये इसकी डिक्की ओपन हो चुकी है। इसके अंदर एक हेलमेट आराम से कैरी हो जाता है और, और भी थोड़ी सी जगह बच जाती है कुछ हमारी फाइल्स और कुछ सामान रखने के लिए। यहाँ पर आप देख ही सकते हैं। और यहाँ पर हम चार्जिंग कर सकते हैं, ये देख सकते हैं। और हम इसको आपका चार्जर भी दिखा देते हैं, ये देख सकते हैं। यहाँ पर आराम से आप चार्जिंग कर सकते हैं। यहाँ पर आराम से एक हेलमेट बच जाता है। और एक और फीचर मुझे इसका बहुत अच्छा लगा, जो कि हम नॉर्मल से स्कूटर की डिक्की ओपन करते हैं उसको ऐसे पकड़ के रखना पड़ता है, लेकिन इसको पकड़ के रखने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आप कैसे भी रख सकते हैं, ये देख सकते हैं, ये उसी जगह स्टैंड रहेगी, नीचे भी नहीं गिरेगी और कुछ नहीं। ये देख सकते हैं, यहाँ पर रखा, यहाँ पर रखा, मतलब मेरा हाथ फंसने का चांस ही इसमें नहीं है। ये देख सकते हैं, हाथ पे ये गिरेगी नहीं और कुछ नहीं। ये फीचर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया इसका। हम इसको बंद कर रखते हैं। और ये बहुत अच्छा लगा ओपन। इसके अंदर हमें चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है। यहाँ पर, यहाँ से आप आपका मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पर किट जो किट इसके अंदर मिली है वो मेडिकेट यहाँ इसके अंदर रख सकते हैं। उसके बाद ये है चार्जिंग स्टैंड, ये है चार्जिंग केबल, ये हम यहाँ पर आराम से बैठा सकते हैं। और इसके लिए देखिए कितनी अच्छी चीज़ की है बजाज वालों ने, बहुत ही ज़्यादा पसंद आया मुझे।
आप अगर Bajaj Chetak खरीदना चाहते हैं तो बिंदास खरीदिए, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली। ये है इसका चार्जर और ये आराम से इसके अंदर फिट हो जाएगा। इसको चार्जिंग कैसे करें उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा, वो भी आप देख सकते हैं। तो ये चार्जर अभी मैं निकाल नहीं सकता क्योंकि ये कैरी करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, एक हाथ से मोबाइल और एक हाथ से चार्जर। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे, ये हम वापस रख देते इसके अंदर। जो फीचर्स मैंने आपको बस बताए वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आए, लेकिन और भी इसमें फीचर्स है, ऐसा नहीं है इतने फीचर्स में इसका इसका काम खत्म हो गया। इसके अंदर हमें दोस्तों दो मोड मिलते हैं, एक इकोस मोड और एक स्पोर्ट मोड। ये दोनों मोड इसी बटन से कंट्रोल होते हैं। यहाँ पर देखिए, अब जो स्कूटर है अब बंद है, इसलिए स्पोर्ट मोड यहाँ पर दिखाता है इको और यहाँ पर स्पोर्ट। ये अभी अभी के लिए दिखाई नहीं दे रहा है दोस्तों, लेकिन यहाँ पर इसमें हमें दो स्पोर्ट दो मोड मिलते हैं, एक इकोस मोड और एक स्पोर्ट मोड। और ये जो है रिवर्स का बटन है दोस्तों, इसको दबाने के बाद गाड़ी रिवर्स में जाती है। ये हर किसी इलेक्ट्रिक व्हीकल में होता है, आपको पता ही होगा, आपने अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल देखा है तो। इस तरफ हमें लाइट्स के ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ पर ये ये दबाने पर हमारा लाइट चालू हो जाता है, देख सकते हैं। अभी देख नहीं रहा होगा धूप में, लेकिन ये देख सकते हैं, आपको समझ में आ रहा होगा। ये लाइट का बटन है। इसके बाद ये अपर डिप्पर हमारा जो होता है वो, इसके बाद इंडिकेटर और हॉर्न। हॉर्न काफ़ी ज़्यादा अच्छा है इसका, हॉर्न तो अच्छा ही होता ही है इलेक्ट्रिक स्कूटर्स का। और इसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, ये स्कूटर रेंज कितने की देती है और इसकी प्राइस क्या है, वो सारी बातें अब मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों इसकी रेंज के बारे में बात करें तो एक बार फुल चार्ज हो जाने के बाद ये जो स्कूटर है वो आपको 95 किलोमीटर की रेंज आराम से निकाल के देती है। जी हाँ दोस्तों, 95 किलोमीटर की रेंज है ये स्कूटर आपको आराम से निकाल के देती है एक बार फुल चार्ज हो जाने के बाद। उसके बाद इसकी इसकी जो प्राइस है, जो कीमत है वो कितनी है, तो दोस्तों इसकी हमें ऑन रोड कीमत ये स्कूटर मिली है एक लाख बीस हज़ार में। जी हाँ दोस्तों, one lakhs twenty thousand rupees ये इसकी प्राइस है। लेकिन हमें जो ये स्कूटर मिली है वो one lakhs thirty five thousand में मिली है। क्यों दोस्तों? क्योंकि वी आई पी नंबर लिया है, इसलिए हमें थोड़ी प्राइस एक्स्ट्रा चार्ज देने पड़े इसके लिए। वी आई पी नंबर के लिए आपको पता ही होगा, वी आई पी नंबर के लिए थोड़े से पैसे ज़्यादा देने पड़ते हैं, इसलिए ये थोड़ी महंगी पड़ी है। बाकी कुछ नहीं, एक लाख बीस हज़ार में ये जो स्कूटर है वो आपको मिल जाती है। इसमें गवर्नमेंट की सब्सिडी भी आपको मिल जाती है, गवर्नमेंट की सब्सिडी आपको इसके साथ मिल जाती है। ये बहुत अच्छा प्लस पॉइंट है इस स्कूटर का और काफ़ी ज़्यादा अच्छी स्कूटर है, आप इसको आराम से खरीद सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये हो गया टोटल इस Bajaj Chetak का रिव्यू। दोस्तों आपको Bajaj Chetak कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताना। अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे ही वीडियो और देखने के लिए।